भागलपुर शहर में शुरू हो रही है सीएनजी बस सेवा। जिले में दो फिलिंग सेंटर भी बन रहे हैं। भागलपुर शहर की सड़कों पर जल्द ही सीएनजी बसें दौड़ेंगी। बिहार राज्य परिवहन निगम ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। भागलपुर की चार बस के इंजन को डीजल से सीएनजी में बदला जा रहा है। मुख्यालय स्तर पर यह काम हो रहा है। इंजन बदलने के बाद इसे भागलपुर को सौंप दिया जाएगा। हाल में ही परिवहन निगम ने पचास से अधिक सीएनजी बस की खरीदारी भी की है। जिले में बाईपास व अकबरनगर में सीएनजी फिलिंग स्टेशन भी बन रहा है। परिवहन निगम के क्षेत्रीय प्रबंधक ने बताया है कि भागलपुर की चार बसें डीजल से सीएनजी में बदल रही है। ये बसें भागलपुर को मिल सकती हैं, क्योंकि अब यहाँ ईंधन की भी सुविधा मिल जाएगी। यहाँ सीएनजी बस चलाने की पूरी तैयारी हो चुकी है। सीएनजी की सुविधा अकबर नगर के परशुराम फ्यूल सेंटर और बाईपास के शिवम फ्यूल सेंटर पर मिलेगी। इंडियन ऑयल फिलिंग सेंटर को बना रहा है। परिवहन निगम भागलपुर से कोलकाता और बांका के लिए बस सेवा जल्द ही शुरू करेगा। दरअसल बिहार और पश्चिम बंगाल के विभिन्न शहरों से आने के लिए पैंतालीस रूटों पर बस चलाने की सहमति हुई है। चौदह ऐसे रूट है जिनमें बस अभी नहीं चल रही है। भागलपुर से भाया दुमका कोलकाता के लिए और बांका से सिलीगुड़ी के लिए बस नहीं चल रही है। इसको लेकर सत्ताईस जनवरी तक प्राइवेट संचालकों से आवेदन मांगे गए थे। अभी भागलपुर से निजी बस कोलकाता के लिए जाती है। स्मार्ट सिटी द्वारा भी परिवहन निगम को सीएनजी बस मिलने वाली थी, लेकिन फंड के अभाव में इसे रोक दिया गया। दरअसल पिछले वर्ष तीस अगस्त को प्रमंडलीय आयुक्त की अध्यक्षता में क्षेत्रीय बैठक हुई थी, जिसमें इस बात की चर्चा हुई थी, लेकिन केंद्र सरकार द्वारा स्मार्ट सिटी को इकतीस मार्च तक किसी भी तरह का फंड नहीं मिलने के कारण यह योजना पर ब्रेक लगा दिया गया है।